हेलो गाइज वेलकम बेक टू माई एनदर निव वीडियो तो गाइज बीट एम स्केनर में और एक निव अपडेट आ चुका है और वो भी गाइज लाइफ टेम के लिए और गाइज आप लोगों को पता है कि ओल जितना हेकिंग एप है तो गाइज इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा क्या कि यह एकिंग जो एप है और इस वीडियो में बताऊँगा कि कौनसा वाला एप जो है है कि अच्छा है ठीक तो गाइज क्या है कि एकिंग से सबसे अच्छा है मुझे लग रहा है कि aim के राम है तो आपको last में process जो ही यह पता चल जाएगा और सबसे better मुझे वही लग रहा है कि bit aim scanner है guys क्या है कि guys आप लोग जिदर चाहे उसको use कर सकते हो aim best में भी use कर सकते हो aim के राम में भी use कर सकते हो आप लोग lulu box में भी use कर सकते हो तो कौनसा वाला एप आच्छा हुआ तो guys मुझे comment करना ठीक है क्या है कि guys आपको यह bit aim scanner को aim के राम में भी gameplay करके दिखाऊंगा और aim best में भी gameplay करके दिखाऊंगा ठीक है क्या है क्या है कि guys यह आपको process जो ही यह मुझे बहुत अच्छा लगा था कि bit aim scanner में जो update आया है ना यह वाला update तो मुझे कमाल का update है तो guys क्या है कि पहले पहले आप लोगों को पता है कि show नहीं कर रहा था कि indirect line जो है वो show नहीं कर रहा था तो अभी जो indirect line आया है ना यह कमाल का update है तो आपको process जो ही यह दुसरा वाला match में देखने को मिल जाएगा ठीक है तो क्या है कि यह वाला match आपी complete हो चुका है guys और यहाप पर देख लिए आपका जब भी जरूरत परता है aim के राम को use करना तो guys यहाप पर देख लिए मेरा यहाप पर जरूरत थी तो इसलिए मैं उसको use किया तो guys यहाप पर देख लिए कि aim के राम जो bit aim scanner जो है guys ऐसा एक app है तो guys आप लोग जिदर चाहे उसको use कर सकते हो और पहले आप लोगों को पता है कि वो show नहीं कर रहा था तो आभी बहुत ही अच्छी से show भी करता है ठीक है तो guys यहाप पर देख लिजए कि मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ कि aim के राम में use करके bit aim scanner को तो दोनों एप देख सकते हूँ कि तो guys यह मुझे बहुत आच्छा लगा कि aim के राम में भी आप उसको use कर सकते हो बट अभी show नहीं करता है guys तो क्या है कि guys यह aim के राम indirect line जो है वो aim के राम के पस खूद है इसलिए वो show नहीं कर रहा है मुझे ऐसा लग रहा है तो फिर भी देख लेते कि guys यह aim के राम का जो update है ना guys यह दो दिन बाद बाद आपड़ेट आ रहा है तो कोई बात नहीं क्या है कि guys आपको पता है कि bit aim scanner जो वोल टाइम ही लेजन्ट है और aim के राम जो है guys यह कभी कभी शोग करता है कभी कभी नहीं करता है वहीं पॉब्लेम है guys तो यह मुझे यह मैं कह नहीं सकता कि bit aim scanner जो है यह अच्छा नहीं है लेकिन aim के राम जो है गाईज यह अच्छा है लेकिन bit aim scanner से अच्छा नहीं है क्या है कि गाईज यह देख लिजए कि यह कभी कभी indirect line show करता है लेकिन bit aim scanner all time show करता है तो कौनसा वाला अच्छा हुआ तो गाईज मुझे comment करके बताना और यहाँ पर देख लिजे कि bit aim scanner जो है गाईज अब जो भी एप चाहे जिदर भी चाहे आप उसको use कर सकते हो तो इधर में भी यह वाला सबसे अच्छा है तो गाईज यह वाला मुझे बहुत अच्छा लगा था लेकिन aim best में bit aim scanner जो है गाईज वार्क करता है इसलिए आपको दिखाया नहीं कि वीडियो ज्यादा लॉंग हो जाएगा गाईज तो गाईज अगले वीडियो में ट्राइ करूंगा कि आपको पूरा जो hacking एप है तो वही दिखाने का कोशिश करूंगा ठीक है और गाईज वाला एप चाहिए तो मेरा टेलेगराम चैनल है तो डिस्क्रिशन में लिंक मिल जाएगा आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हूं और जोइंट करके रखना क्या है कि गाईज मैं चोटा चोटा अपडेट जो है मैं यह आपर आपको शेयर करता हूं ठीक है और यह वाला मैच यहां से फिनिश कर लिया और देख सकते हूं एम स्केनर जो है बीट एम जो है तो गाईज यह वाला शो नहीं करता है बहुत बार ट्राइक कर चुका हूं मैं तो शो नहीं कर रहा था ठीक है तो गाईज यह आपको वीडियो पसंद आए तो क्या करना प्रेंड के मैंने देखा है कि 70% लोग के वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो गाईज आप लोग चैनल को जरू सब्सक्राइब कर लिजेगा तो चलता हो कि आगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई